आप ही बताइए कि गेहूं जो होता है वो कितना बड़ा बड़ा होता है, लेकिन जैसे ही आटा बनता है तो वो बहुत छोटा छोटा हो जाता है। बस वैसे ही पाचन में है कि पाचन जो होता है वो भोजन जो होता है वो बड़ा बड़ा होता है, तो भोजन के बड़े बड़े कणों को छोटे छोटे कणों में बदलने की क्रिया को ही पाचन कहते हैं। तो आसानी से आपको आ गया होगा यार, जैसे कि हमारा जो गेहूं होता है कितना बड़ा बड़ा होता है और जो आटा हो जाता है वो बहुत ही छोटा छोटा हो जाता है। तो उसी प्रकार हमारे पेटों में जैसे ही भोजन जाता है तो बहुत ही छोटे छोटे कणों में ये बदल जाता है। तो यही बदलने की क्रिया को ही हम क्या कहते हैं, पाचन कहते हैं। आशा है कि आपको आ गया होगा यार, लाइक कर देना। मिलते हैं अगली वीडियो में।